नमस्कार, मैं वर्णिका आपका स्वागत करती हूँ कर्मा आयुर्वेदा के यूट्यूब चैनल पे, जहाँ आप किडनी से जुड़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ईजिली पा सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि किडनी के मरीज़ creatinine को कम करने के लिए कौन से oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। Creatinine का शरीर में बढ़ना किडनी की प्रॉब्लम को भी बढ़ा देता है, इसलिए आज की वीडियो में हम आपको oils के बारे में बताएंगे जिससे आप इस्तेमाल करके अपने creatinine को कम कर सकते हैं। Creatinine को कम करने के लिए आप जैतून के तेल और सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करें। पहले जानते हैं जैतून के तेल के बारे में। फर्स्ट है, एक चम्मच जैतून के तेल में calories 119, fat 14 gram, sodium 0.3 milligram, carbohydrate 0 gram, fibre 0 gram, sugar 0 gram, protein 0 gram होते हैं, जिससे किडनी के काम पर प्रेशर भी कम पड़ता है और creatinine भी नहीं बढ़ता और आपकी सेहत भी अच्छी रहती है। सेकंड है, अगर आप जैतून के तेल का इस्तेमाल करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में आ जाता है, जिससे आप किडनी की समस्या से भी बच सकते हैं। लेकिन अगर आप किडनी की समस्या से परेशान हैं तो जैतून के तेल में मौजूद ओलिक एसिड आपकी किडनी की समस्या के साथ-साथ बढ़े हुए creatinine को भी कंट्रोल करने में हेल्प करता है। थर्ड है, किडनी की प्रॉब्लम में अगर आपका creatinine बढ़ता है तो शरीर में सूजन आने लग जाती है, लेकिन जैतून के तेल में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ की वजह से शरीर में आई सूजन को कम किया जा सकता है, साथ ही बढ़ा हुआ creatinine भी कंट्रोल हो जाता है। लास्ट है, डायबिटीज़ की वजह से किडनी की समस्या हो सकती है और बढ़ता हुआ creatinine आपकी समस्या को और भी सीरियस कर देता है। डायबिटीज़ और बढ़े हुए creatinine को कंट्रोल में लाने के लिए सबसे अच्छा सुझाव जैतून का तेल है। जैतून के तेल में ट्रिग्लिसराइड्स होते हैं, जो एक तरह का फैट होता है जो शरीर में एनर्जी बनाने में हेल्प करता है, जिससे दिल स्वस्थ रहता है और किडनी के काम पर प्रेशर कम पड़ता है और इससे बढ़े हुए creatinine की समस्या भी कंट्रोल हो जाती है। तो आइए अब जानते हैं कि सरसों का तेल कैसे creatinine को कम करने में हेल्प करता है। फर्स्ट है, अगर आपका वेट कंट्रोल में आ जाए तो शरीर की आधी से ज़्यादा बीमारी ठीक हो जाती है। आप सरसों के तेल का इस्तेमाल करें जिससे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहेगा और किडनी के काम पर प्रेशर भी नहीं पड़ता। अगर किडनी की प्रॉब्लम की वजह से आपका creatinine बढ़ा हुआ होता है तो इस तेल का इस्तेमाल करने से शरीर में बढ़ा हुआ creatinine भी धीरे-धीरे कंट्रोल में आने लग जाता है। सेकंड है, बढ़े हुए creatinine की वजह से मरीज़ की भूख कम हो जाती है, लेकिन अगर किडनी पेशेंट सरसों के तेल का इस्तेमाल करते हैं तो उनकी भूख की समस्या ठीक हो जाती है, साथ ही creatinine भी कंट्रोल में आने लगता है। लास्ट है, सरसों के तेल से ब्लड फ्लो को भी ठीक किया जा सकता है, जिससे किडनी के काम में मदद मिलती है और किडनी खराब होने की वजह से creatinine level को भी कंट्रोल में किया जा सकता है।
किडनी के मरीज़ को सनफ्लावर, बटर, रिफाइंड और चीज़ का सेवन बंद कर कर सिर्फ जैतून और सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करना चाहिए। सरसों का तेल दो तरह का होता है। अगर किडनी पेशेंट काली सरसों के तेल का इस्तेमाल करते हैं तो ये और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। तो आज हमने आपको बताया कि किडनी के मरीज़ creatinine को कम करने के लिए कौन से oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर आप कर्मा आयुर्वेदा किडनी केंद्र में भी संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए हमारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है या फिर हमारे फ़ोन नंबर भी स्क्रीन के ऊपर मेंशन है जिसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप ऐसे ही कर्मा आयुर्वेदा के साथ बने रहें। धन्यवाद।